नवश्कार खुलुमखा राज्यकी स्थापना के 50 वर्ष पूरे करने पर सभी त्रिपुरा वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई त्रिपुरा के दिर्मान और इसके विकास के लिए योगदान देने वाले सभी महापुरुषों का आदर पुर्वक अभिनंदन करता हूं उन्त के प्रयाशों को प्रणाम करता हूं त्रिपुरा का इतिहास हमेशां से गरीमा से भरा रहा है मानिक्ये वांस के समराटों के प्रताप से लेकर आज तक एक राज्ये के रुप में त्रिपुरा ने अपनी भुमिका को ससक्त किया है जनतायतिये समाज हो या दूसरे समुदाए सभी ने त्रिपुरा के विकास के लिए पूरी मेहनत के साथ एक जुड़ता के साथ प्रयास किये है मात त्रिपुरा सुंद्री के आशिरवात से त्रिपुरा ने हर चनोती का हिम्मत के साथ सामना किया है त्रिपुरा आज विकास के जिस नए दोर में नई बुलंदी की तरफ बढ़ रहा है उसमें त्रिपुरा के लोकों की सुझबुझ का बहुत बड़ा योगदान है सार्थक बढ़लाव के तीन साल इसी सुझबुझ का प्रमान है आज त्रिपुरा अवसरों की धर्ती बन रही है आज त्रिपुरा के सामाने जन की छोटी छोटी जरुते पुरा करने के लिए डबल इंजिन की सरकार निरंतर काम कर रही है तभी तो विकास के अनेक पहमानों पर त्रिपुरा आज बहतरीन प्रदर्शन कर रहा है आज बड़े कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्टर के माध्यम से अभी राज्य ट्रेड कोरिडोर का हब बन रहा है इतने दसकों तक त्रिपुरा के पाथ सेश भारत से जुडने का सिर्फ एक मात्र जरिया रोड ही था मौन्सून में जब लेंड्स लाइंड से रोड बंध हो जाते थे त्रिपुरा सहीत पूरे नौर्थ इसमें जरुरी सामान की कितनी कमी हो जाती थी आज रोड के साथ साथ रेल हवाई इनलेंड वोटर वे जैसे अनेक माध्यम त्रिपुरा को मिल रहे हैं राज बनने के अनेक सालों तक त्रिपुरा बांगलादेश के चिटगाओं पोड के लिए एक्सेस की डिमांड कर रहा था डबल इंजीन की सरकार ने इस दिमांड को पूरा किया जब 2020 में अख़वरा इंटेग्रेटेड चेक पोस्ट पर बंगलादेश से पहला ट्रांजिट कार को पहुँचा रेल कनेक्टिविटी के मामले में त्रिपुरा देश के अग्रणी राज्यम में सामिल हो रहा है कुछ दिन पहले महाराजा वीर विक्रम एरपोड का भी विस्तार किया गया है साथियों आज एक तरफ त्रिपुरा गरीबों को पक्के घर देने में प्रसंसनिय काम कर रहा है तो दूसरी तरफ नई टेक्नोलोजी को भी तेजी से अपना रहा है हाउसिंग कंस्रक्शन में नई टेक्नोलोजी का उप्योग देश के जिन छे राज्यों में हो रहा है उनमें त्रिपुरा भी एक है तीन साल में जो कुछ हुआ है वो तो अभी शुरुवाद भर है त्रिपुरा के अथली सामर्थ का सामना उस सामर्थ को पूरी ताकत से प्रगड करना उस सामर्थ का सामने आना अभी तो बाकी है प्रशाथन में पारदर्तिता से लेकर आधूनिक इंफ्रस्रक्चर तक आज जिस त्रिपुरा का निर्मान हो रहा है वो आने वाले दसकों के लिए राज्य को तयार करेगा विपलव देव जी और उनकी टीम बहुत परिश्रम के साथ जूटी है हाल में ही त्रिपुरा सरकार ने हर गाउं तक अनेकों सुविधाएं शत्त प्रतिशत पहुंचाने का अभ्यान शुरू किया है सरकार का ये प्रयास त्रिपुरा के लोगों का जीवन आसान बनाने में बहुत मदद करेगा जब भारत अपनी आजादी के सो वर्ष पुरा करेगा तब त्रिपुरा भी अपनी स्थापना के 75 वर्ष पुरा करेगा ये नए संकल्पों के लिए नए अवसरों के लिए बहुती उत्तम समय है हमें अपने कर्तम्यों को नुभाते हुए आगे चलना है हम सभी मिलकर विकास की गति को बनाए रखे इसी विश्वास के साथ आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है धन्यवाद